नमस्कार साथियों, Jobs Target यूट्यूब चैनल पर आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ी खबर लेकर आया हूं। रेलवे भर्ती से जुड़ी आई है एक बहुत महत्वपूर्ण सूचना। ऐसी महत्वपूर्ण सूचना है, देख के आपकी आंखें खुली की खुली रह जाएंगी। ठीक है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सूचना लेके आया हूं मैं रेलवे भर्ती से जुड़ी rrb ntpc exam से संबंधित। ठीक है, अगर आप लोग जानना चाहते हो क्या है वो महत्वपूर्ण सूचना, तो वीडियो को अंत तक देखना और वीडियो को लाइक अभी से कर देना भाई। ठीक है, वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना ताकि मैं आ, मुझे मोटिवेशन मिलता है जब आप लोग वीडियो को लाइक शेयर करते हो। चलिए देख लेते हैं क्या महत्वपूर्ण सूचना आई है। ये आई है दोस्तों महत्वपूर्ण सूचना, कोरोना की मार खस्ताहाल रेलवे ने नई भर्तियों पर लगाई रोक, खत्म किए जाएंगे पचास फीसदी पद, सिर्फ सुरक्षा संबंधी पदों में से पचास फीसदी भरे जाएंगे। ठीक है, जितने भी नए पद है ना भाई उनकी भर्ती पर रोक लगा दी है, सिर्फ जो सुरक्षा से संबंधित जो पद है ना वो भरे जाएंगे, वो भी पचास फीसदी। पूरी खबर को पढ़ लीजिए। कोरोना संकट के बीच रेलवे ने आर्थिक मोर्चे पर बड़ा फैसला लिया है। रेलवे ने नई भर्तियों पर रो, रोक लगा दी है। पिछले दो साल के दौरान सृजित किए गए नए पदों की समीक्षा की जाएगी, साथ ही पचास फीसदी पदों को खत्म किया जाएगा। रेलवे बोर्ड के संयुक्त निदेशक अजय झा ने रेलवे को सभी जोन, उत्पादन इकाइयों और अन्य संसाधनों के महाप्रबंधकों के नाम जारी पत्र में कहा कि अगले आदेश तक नए पदों के लिए बहाली नहीं होगी। ठीक है, हालांकि सुरक्षा संबंधी पदों पर बहाली को लेकर छूट दी है। इस पत्र में कहा गया कि रेलवे बोर्ड पिछले दो साल के दौरान सृजित किए गए पदों की समीक्षा करेगा। अगर उन पदों के लिए अभी तक भर्ती नहीं की गई है तो उन पदों पर भर्ती, उन पदों की रिक्तियां, वैकेंसी बाकी यहाँ पर छप छप नहीं रहा साथियों। ठीक है, और दूसरे पेज पर होगा कहीं पर, यहाँ पर नहीं है। और साथियों परिचालन में निजी भागीदारी सिर्फ पाँच फीसदी। ठीक है, जो कंडक्टर होगा रेलवे का टीसी होगा, उसके अंदर जो निजी टीसी मतलब प्राइवेट जो वो होगा टीसी, ठीक है, उसकी भागीदारी सिर्फ पाँच फीसदी होगी। ठीक है, ये भी बताया भाई रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष वी के यादव ने गुरुवार को कहा कि निजी क्षेत्र द्वारा किया जाने वाला यात्री रेलगाड़ी परिचालन भारतीय रेलवे के कुल यात्री रेलगाड़ी परिचालन का मात्र पाँच फीसदी होगा। भारतीय रेल अभी करीब अट्ठाईस सौ मेल या एक्सप्रेस रेलगाड़ियों का परिचालन करती है। भारतीय रेलवे नेटवर्क को निजी हाथों में सौंपने को लेकर उन्होंने सफाई दी कि पूरे रेल नेटवर्क का निजीकरण नहीं किया जा सकता। निजी ट्रेनों के परिचालन से यात्रियों की सुविधा बढ़ेगी। यादव ने कहा कि देश में निजी रेलगाड़ियों का परिचालन अप्रैल दो हज़ार तेईस तक शुरू हो सकता है। ये थी साथियों बहुत महत्वपूर्ण सूचना आप लोगों के लिए, जो भी रेलवे की भर्तियों की तैयारी कर रहे हैं, रेलवे के एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए। ताज़ा अपडेट्स से जुड़ने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।